नमस्कार आप सभी को मेरा साधर अविनेंदर विवेक्स के मार्ध्यम से इस काजक्रम में जूड़ी प्रिजिदेंट्स स्रीमती संगीता सिंग सभी जूर्नल हेट कावा आज के काजक्रम की मेंटोर स्रीमती रूभी चतरबेडी जूर्नल हेट साउच जून कावा किसे वह समाली पूटी इसी समुषिया है सभी रिजनल कावा हेट्स वरिष्ट अधिकारी गन गुरूप के इंदर नार्पुर में उपरस्थित आज के काजक्रम की मुख्य वक्ता डॉक्टर रेखा वीनेब बरहते कॉर्डिनेटर से मती कीती जम बोलकर CRPF के सभी कार्मिक एवं उनके परिवार जनुका मैं युवराश कुमार डिप्टी कमार ने कम ज्वाइन सेक्रेटरी कावा CRPF हेटकॉर्टर ने दिल्ली से आप सभी का हार्दी का विनेदन करता हूँ CRPF परिवार कल्यां सहस्ता के वासिक गतिवीदी कलेंडर के तहत मन्थ जून दो हमारीस को समाजिक उप्तवदाइत वीशे पर व्ध्यान संक्ला हेतु चाहिनिस किया गया है वासे गतिविधी कलेंडर की वैक्षान संक्ला के सभी कालकमों को कोविट की वज़े से वर्शोली आयूत किया जा रहा है तता CRPF के कार्मिक एवं उनके पड़िवार जुनों के लिए इस कालकम का लाइफ परसारन CRPF यूटूब चैनल एवं फेस्बुक के भी किया जा रह स्थापना दिवस की अनेक औनेक छूप कामना है हमें प्रेजडेंट कावा स्री मति संगीता सिंग से अनरोज करना चाहूंगा कि वो कावा के 27 स्थापना दिवस पर सभी छत्रिये कावा केंदरोद्वार आयूत काय कर्मू तधा आज के इस वे ख्यान सिंखला के दसवे व मेंबर्स ऑनलाइन मात्यम से जूड़ी सभी जोनल हैट्स आर कावा हैट्स और परिवार के सदस्यों अधिकारिगार्ण कार्मिको तता आज के कारिक्रम की मुख्य व्याक्याता डॉक्टर रेखा विने बरहते का अभिनंदर सरप्रतम आप सभी को कावा के 27 वी वर्षगा को हम सभी ने लीक से हटकर सी आरपीएफ के सभी शेत्रिय कावा केंद्रों में तीन पॉइंस स्वास्थ एवं कल्यान खेलकूद एवं समाजसेवा के अधार पर अत्यंत हर्षो लास से मनाया कावा परिवार द्वारा कावा की 27 वर्षगाट को इतने व्रहत स्तर पर मनाने तथा तीनों बिंदों पर गति विदियों को आयोजित करवाने के लिए आप सभी प्रशनस्ता के पात्र हैं इसके लिए मैं आप सभी कावा की वर्षगाट को आप सभी इसी उत्सहा के साथ बनाते रहेंगे मुझे कावा की 27 वर्षगाट पर ये गोश्रा करते हुए अध्यांत हर्ष हो रहा है कि स्माइल्स फाउंडेशन स्प्रेट माइल्स ओफ स्माइल्स NGO के सहयोग से कावा द्वारा CRPF के सभी कार्मिकों चाहे वो सेवारत हो शहीद, मृतक या सेवानिवरत हो उनके चार से बारा तक की कक्षा में अध्यान रत बच्चों के लिए आगामी तीन वर्षों के लिए निशुल्ख वाई जूस के e-learning एप लाइसेंसिस मुहेया करवाय जाने का प्रवधान किया जा रहा है और साथ ही आप सभी को यह भी सूचित करना चाहूंगी कि कावा द्वारा एक नई योजना CRPF Depth Protection Scheme के सरजन का अभी प्रावधान किया जा रहा है इस स्कीन में CRPF के जवान जो लोन लेते थे और उसके पश्चा दिहान्त हो जाता था उस स्कीन में उनके परिवार को काफी कठनायों का सामना करना पड़ता है उनकी वित्य सहायता प्रदान इस स्कीम में उनको वित्य सहायता प्रदान की जाएगी हम सब 2021-22 के वार्षिक गतिविधियों के दस्वे विशे सामाजिक उत्तर दायतु पर व्याख्यान श्रिंटला का भी आयोजन कर रहे हैं सामाजिक जिम्यदारी एक नैतिक और वेचारिक से धानत है कि एक एक इकाय चाहेवे सरकार निगम संगठन या व्यक्ति हो समाज की प्रति जिम्यदार है व्यक्ति और संगठन बड़े प्यामाने पर समुदाए की मदद करने के लिए बाते हैं आम तौर पर यह एक सक्रिय प्रियास है जिसमें किसी सामाजिक मुद्दे के विरुध कारे करना या पर्यावर्ण के लिए हानिकारक कारे करने की रोप्थाम शामिल है। आज के इस विशय पर अपने विचार रखने के लिए डॉक्टर रेखा विने बारते आज हमारे साथ वेबिनार माध्यम से जी सी सी आरपी एफ नागपुर से जुड़ी हैं। मुझे पुरा विश्वास है इनके विचारों से हम सभी लाभानवित होंगे और सामाचिक उत्तर दाइत्व को भली बाती समझ पाएंगे। धन्यवाद, वेलकम डॉक्टर रेखा विने बारते, थैंक्यू। धन्यवाद मैम, एक बापुना कावा परिवार आपको आपका आभार प्रत करता है मैम कि आपने आपके देखरेक में कावा ने बहुत आयाम को हासिल किया है और साथ में बाइजूज और साथ में जो डेथ स्किम की जो आपने आज चर्चा की है ये निश्यत रुप से बाइजूज के द्वारा की लर्निंग के लिए कावा की तरफ से स्माइल फांडेशन से सहयो किया मुई किया गया है जिसके तहत हम एक बाप प्रिस में बताना चाहूंगा कि कक्षा चार से लेकर बारत तक की बच्चों के लिए और हमारा पास डेटा भी आने शुरू हो ग जाया है कि वैसे तो कावा के इंतरके बहुत सारे स्किम्स अमरन कर रहे हैं लेकिन इस सबसे अलग हटके जो हमारे जो सहीद होते हैं या पर उनकी मिर्ट्व आती है तो मिर्ट्व के पस्चात उनकी फैमिली मेंबोस या वीडूस जो कि कि किसी ने किसी तरह के तहत वो उसमें से जो भी संभावित हो सके उस बजट का इस प्योग करके हम ऐसे फैमिलीज को जो इस सब्सक्राइब के कारण उनके बच्चे जो जो सिक्षा से वंचीत रहाते हैं उनको ऐसे स्किम के तहत मदद की जा सके तो बहुत जल्द इस स्किम की सुरुवात हो जाएगी और स्वास्त ऑफ एवं कल्यान खेल को देवन समाज इस तावर इन तीन वेशियों पर इंवर कल्या ज़्यों कर्याखत ने शफुल्क ने Weisoo फिर, दंच शिष्या से फ्री मेगा मेटल केंप योगा चुलिड लगा गये प्रकार के खेलों का आयोजन तरवाय गया जिसमें महलाएं और बच्चों द्वारा ही बहुत उस्साओं के साथ इसमें भाग लिया गया समासेवा गतिविद्यो के अंतरगत चेत्रिये कावा द्वारा द्यानिक उप्योक्ति वस्तिवों जैसे कपरे दावाईयां लेखेने वहां पाथन समगरी राशन तो फ्रिश का वित्रंग किया गया खेलकुर गतिविद्यों के लिए बैडिमिंटन, केट फुटबॉल, वाल किये गए काज कव्मों की एक धिलक पावर पॉइंट प्रेसेशन के माध्यम से कर दो दो झाल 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 तो झाल झाल क्यों आया एक ही डॉमेस्टिक वैलास एक्ट में एक ही लॉग के अंतरगत तुम्हें सभी अवरत उनको मेंटेनस मिलेंगा उनको उनके बच्चों के कस्टड़ी मिलेंगी उनको ससुराल के गर से निकाला नहीं जाएगा उनको मेंटेनस भी बिलेगा या फिर उनको जो भी सब कुछ मिलने वाला है इसके लिए भी बहुत सारा जो वुमन और्गनाइजेशन थी उनने बहुत स्टड़ी किया उसके बादे लौ जो है वो 2005 से फिर से काम करने लगा उसके उसके उपर भी मुझे से लगता है अभी कि उसके उपर भी काम करना पड़ेगा क्योंकि डोमेस के लिए आया ये लौ पर उसको अभी इंप्लिमेशन के लिए बहुत प्रोग्लम आ रही है 2005 का लौ है अभी 2022 चल रहा है 17 साल हो गया है अभी एसपर दल्वा ऐसा है एसपर दल्वा की 90 डेज में वह लेडी को न्याए मिलना चाहिए दो तो तीन चार पांच पांच छे साल निकल च्याथ है उसको स्कूरा जस्तिस नहीं मिलता है इसके ल Europi हम लोग बहुत सा cand τप है कि हमने हमारा और जिम्मेधारी हम कैसी निबाएंगे तो मुझे ऐसे लगता है कि जब तक हम लोग सब सात में नहीं आएंगे तब तक हम हमारी जिम्मेदाई बहुत अच्छी तरह से नहीं निभा सकते हैं जैसे कि आभी जैसे फिर से मैं उसका ही करूगी कि कैलेंडर में अमने जो देखा कावा के इतने सब लोग सात में आएं तब जाके तुम्हारी बहुत सुन्द करने पड़ेगी अभी हम लग बात करते हैं कि इंडियुजियल के बारे में कि यह सामाजिक जिम्मेदरियम कैसे अच्छे से निभा पाएंगे जब इंडियुजियल यानि मैं मैं खुद सब्पोस मैंने मुझे अपने आपको बहुत अच्छा बनाना पड़ेगा खुद को आपको एंट तब जाके मैं एक अच्छा काम बाहर जाकर कर सकती हूँ जैसे की बहुत लंगको योजे सही और गलत अंतर अब नहीं पता चलेंख तो credible क्राइक समाज सामाज करें जिम्धारी नहीं है तो तो हमें क्या करना है कि करना के वी आदत बढसे हम लोगों को सामें अससे लगता है कि एक अच्छा समाज तयार होने के लिए हमारे बच्चों में हम लोगों को लाना पड़ेगा यह सभी चीज़े उसके लिए हम लोगों को सोचल होना पड़ेगा हम लोगों को बहुत सारा पढ़ना पड़ेगा जैसे कि मैंने अभी वो कोका कोला का जो उधारन बताया मुझे ऐसे कितनी कितनी सारी चीज़े है कि जो हम पढ़ते भी नहीं और कुछ उसके बारे में ज्यादा सोचते भी नहीं तो आप सभी को मुझे ऐसे लगता है कि लाज जो अपना है संगटन परिवारों की सामाजिक की जिम्मेदारी है तो सभी सामा यानि सब फैमिली जगर एक साथ आती है तो बहुत ही एक हम अच्छा कार्यकरम कर सकते हैं और एक अच्छा समाज भी हम लोग कर सकते हैं इसमें कोई दूमद नहीं जैसे कि मादमा गंधिजनी यह बोला है कि यह विश्वम में हर एक के लिए बहुत सारी चीज़ें हरे क्या पेट भरने के लिए है इनव है पर अगर किसी का बहुत ही लालच रहे कि तो बिल्कुल ही नहीं है फिर एक जन को ही अगर लगेगा कि मुझे ही सब कुछ चाहिए तो दूसरा तो भूकाई रहना है 100% रहना है तो मुझे ऐसे लगता है कि यही लाइन पे हम लोगों को एक साथ सब को आके ग्रीड याने क्या मूलेंगे लालच यह छोड़के हम लोगों को सभी का विच्चार करना है और हमारा सामाजिक दाइत्व जो है वो बहुत पुछना है तो हम उसके लिए तैयार है इसी को कुछ लगता है तो आपके द्वारा यह लिया गया सेशन रेप्रेंटेशन हम सब के लिए बहुत ही मौत्पून रहेगा अब मैं वेविक्स के मार्दयम से जुरू हुए जो भी कावा सेंटर्स हैं या जो सीसी मेंबर चुड़े हैं मैं उसे अगरा करना चाहूंगा कि आज के की नोटिस स्पिकर के द्वारा दिएगे व्यक्यान इवां प्रस्तोती पे वह भी सवाल अगर आप उनसे पूछना चाहे तो पूछ सकते हैं कि कि मैं पर्चर कि घंगे कि पनात रेजिए तो स्वाय से री आने बालें कि लोग जप्ताओ् यसमाज में इंपर्चर कर सुष्टाओ देंगे एग जिम्माज का निर्माज कर निर्मान् जब तक दो वो लोगी एक जिम्मेदार समाज का निर्मान होना थोड़ा कठीन है तो मैं हमें क्या लोगों में एक स्वाइए से भी होने का भाव कैसा प्रदान करें जिससे नागरिकों में नागरिक अपने बारे में नहीं बलकि दुसरों के प्रती भी चाबरुक रहे अपका सवाल बहुत ही अच्छा है देखिये ऐसा है कि मुझे ऐसे लगता है कि सामाजिक दाइत्व यह पहले था हमको अपने घर से ही अपने को स्टार्ट करना पड़ेगा हमारे घर में ही हम देखते है कि सिब बाहर जाके जैसे हम बहुत जलों कम देखते हैं कि यह का थी अच्छे से बात करेंगे उनका क्या प्रॉबलम है वो समझ लेंगे और उनका प्रॉबलम हम कितना हद तक कुछ सॉल कर सकते क्या उसके बारे में अगर हम सोचते हैं तो मुझे ऐसे लगता है कि यह एक सही तरीके से हमारा एक रिस्पॉंस्बिटी हम बहुत अच्छे से न जाते हैं कि जादा इसमें कौन जाएगा हम हमारा एक comfort zone छोड़के बाहर निकलना हमारे बहुत मुश्किल रहता है और काम करना यह सोचल इसमें आना यह रियली बहुत डिफिकल्ट होता है कि आपको अगर किसे ने बोला कि चलो रात में 10 बजे चलो एक जन को बहुत तो यह रहता है कि मुझे अंदर से लाना पड़ेगा कि मुझे किसी को help करना है तब जाके मैं किसी को help कर सकती हूं और मुझे मैं जब तक कोई problem को मैं समझनी सकती हूं और एक golden rule है हम फिर से वहीं बोलेंगे कि golden rule है कि मैं जब तक वहाँ पे खड़ी नहीं होती हूँ कि यह ठीक है कि मैं यह situation में अगर रहती थी तो मुझे क्या problem आती थी वह जब तक मैं visualize नहीं करती ना तब तक मैं किसी का problem भी solve नहीं कर सकते हैं तो इसलिए हम मुझे इसे लगता है कि हम लोगों को पहले बहुत important है इसके लिए आप कोई भी संगटना से आप जूड़ सकते हो उनके साथ आप काम करना चालू कर दो definitely यह जो है दिरे-दिरे करके ह अची warrior and मेरी ब्लोबल वार्मिंग जो हो रहा हा है तो मेरा ध्यूटी मंता है मेरे घर के आजू बाज्मेanor में में दस पेड़ लगाओ और वह दस पेड़ को मैंने जगाओ मैंने उसको पानी डालके मैंने उसको बड़ा करना है इसको बड़ा करना है यह पिर इस्पोंसिबिलिटी आपने ले लिया नहीं तो बहुत बढ़ा काम स्टार्ट हो जाएगा और आपको देखके डेफिनिटली दस लोग करेंगे 100% करें कि तैंक यू और किसी स्टेशन से किसी का सवाल कि वेबेक्स से जरुए जो भी मेंबर सें उनके तरब से कोई और सवाल कि एटपॉंस टेपर माइला दौतन मिनेस होई जिसी नागपूर से मेरा सवाल यह है माम कि हम सिक्षित समाज का एक हिस्सा है परंतु फिर भी हमें बार-बार यहां का दोरान की जरूत पड़ती है हम एक ऐसे समाज हम ऐसी समाज का निर्मान पैसे करें जो कि एक सामाजी कि जिन्नेदार हो और मुल्सिक्षा ही नहीं करें अब कि एक एक नईतिक वो विए दिए अभी वेपिर से इसमें यहीं बूलूँगी कि समाज का निर्मान कैसे कर सकेंगे तो इसमें हमारा एंठिक आप में यह हमारा फॉर्सकूल रेता है ना हमारा घर इने अहरा सकीछ रहते हैं जहाँ पर हम हमारे बच्चन को कैसे बढ़े करते हैं हमारी एक्टिविटी चैसे रखते हैं उसको देखते हुए हमारे बच्चे वह बड़े होते हैं औरी वह ब Un SAY ऑगज समय में ज़म जाते हैं त्पकुर्ए के इसे बहुतपकर इसे हैं還ए जूत बखुलते हैं कि हम ज़ूत सची मात करना कुछ इसको मेरे घर में रिलेटीव आता है जिसको मुझी मिलना नहीं है कोई ने को बता एक हैं थी ऊटानां रिए इन और यह एक्क Кारणबस्षी जोट शोट बुल ना पड़ा तो इसका भड़ों बच्चों को दो कि मैंने यह जूट क्यूं बोला था अगर मैं वैसा करने तो बच्चा समझ जाएगा और मुझे ऐसे लगता है कि यह नौबत अपने पर ना आए यह explanation देने के नौबत ही ना आए उसे better है कि हम बच्चों के साथ एक अच्छा वेवार रखे हैं जैसे हम बच्चों को हम हमारे बच्चों को भगवान को नमस्कार करने के लिए रोज सुभश शाम बताते बच्चों को बोलते हैं दिया लगाओ अगर वत्ती जलाओ नमस्ते करो पर हम बच्चों को यह सिखाते हैं कि अगर घर में कुछ उसने रैपर चॉकलेट का रैपर रहता है या और कोई गंदा अ बच्चों को डालना पड़ेगा यह आदते जो हैं हमको बच्चों में डालनी पड़ेगी तब ही जाके जो बच्चे हमारे घर का हजबंड वाइफ का रिलेशन्शिप कैसा है उसके पर बहुत डिपेंड करता है घर में अगर हजबंड अपनी वाइफ को तू पागल है तो आगे जाके अपनी बीवी को क्या रिस्पेक्ट देने वाला है नहीं देगा वो रिस्पेक्ट इसलिए हमको घर से हमको यह जो बाते ना हमको करनी पड़ेगी और जब हम एक दुसरों को रिस्पेक्ट देंगे हमारे घर में तभी जाके हम लगों को रिस्पेक्ट मिले कि उसने मेरे को पहले कितना तकलिफ दिया था वही सोचते रहते हैं हम लोग मुझे ऐसे लगता है कि वह बात को निकाल डालो वह अभी उसकी एज हो गई है अभी वह अपनी ताकत नहीं दिका सकता है तो कि उसको मुझे समालना है अगर वह हम काम करते हैं तो हमारे बच्चे वह देखते हैं और हमारे बच्चे उसी तरह से हमारे साथ करेंगे क्योंकि उनके सबकॉंशेस मैंड में सब कुछ जाते रहता है दुसरा है कि बच्चों को बहुत जदे अपक्षा है उनसे मत रखो पर अच्छी बातें बिल्कुल सिखाना चाहिए इसके साथ अच्छा वेपार कैसे करना यह हमारा रिस्पॉंसिबिटी है तब ही जाके आगे जाके समाज जो है वह अच्छा होगा नहीं तो घर में जगड़े चल रहे हैं कि तु यह घर में नहीं जाना क्योंकि वह समाज के है तो उनके घर में नहीं जाना क्योंकि वह दुसरे धर्म के है उनके साथ तुमने बात नहीं करना यह सब छोड़ो और बच्चों को अपनी तरह के से उनको उनके एक्सपरियंसे साने दो आगे जाने के बाल उनको समझ देते हो कि कौन सा समाज कौन सा धर्म क्या है कैसा है अब उसके लिए हम रिस्पॉंसिबल है तो हमको यह जिम्मेंदानी लेना बहुत इंपॉर्टेंट है तब ही जागे अच्छा समाज बनेगा यह मेरा खुद का एक्सपरियेंस है कि थैंक यू कि थोड़ा समय के पावन में हम लोग और विशेंस तर्पे आज का विशे भी ऐसा है कि इसमें पूछने के लिए कम और करने के लिए ज्यादा है क्योंकि जितनी चीजे मैं आपने इतनी विश्टार से बताई है और समाजिक उत्तरदायोत के रूप में जितने चीज़ हमें करने चाहिए उसको आपने बहुत ही बारीकी से में बताया है तो साइब सवाल भी बहुत कम बन पाएंगे इसमें क्योंकि जब तक हम कुछ करेंगे नहीं पहल नहीं करेंगे तब तक हम कुछ सवाल भी नहीं कर सकते हैं मैं और मैं आप सब को बताना चाहूंगा कि प्रतेक मा आउजित के जाएंगे वार्सी गतिविधी कलेंडर की तर्थ कावा के भारत वर्स में फैले सभी चत्रिये कावा केंद्रों में सम्मंदित विशे पे गतिविधियां तक भी एक्षान आउजित करवाई जाते रहे है सोचल रेस्पूंसिटी पर भी विभीन इरिजनल कावा द्वारा अपने अपने संस्थान में सेमिनार एवं वाक्षप आजित किये गा है प्रोग्राम की एक जलक में दिखाना चाहूंगा यह विशेप है आउजित किये जाने में अलग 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 छेत्रों के द्वारा कंडर्ट कर आएगे वाक्षप की एक जलक है जो भारत की अलग अलग अरिजनल कावा सेंटर्स में किये गया है तैंक्यू सो मच और अब मैं कि प्रोग्राम के अंत में अमरोद करना चाहूंगा इस रिजनल कावा है जो केंदर नाकूर स्रेमती किर्थी जमोलकर पत्मी स्री पीया जम बोलकर यह जिसने आपकूर से कि वे आज के व्याक्षाता को प्रेजडेंट कावा की तरफ से कावा किस मिट्री चीन भेंट कर उन्हें सम्मानित करें ग्रोप के नाकूर के तैंक्यू मैं क्राइशक्रम के अंत में इस क्राइशक्रम को सफ़ल आयोजंग के लिए क्राइशक्रम की मेंट्र से मती रूबी चत्रवेदे जोर्रेट कावा साउच्यों की कॉर्णेटर से मती किर्थी जम बोलकर पतंक्यसरी पिर जम बोलकर इजूर्प के नाकूर की नोटिस स्पीकर डॉक्टर रेखा वी ने बरहते सवी रिजनल कावा हेट्स फेस्बूक एबं यूटूब के माध्यम से प्रसारन देख रहे हैं स्रीय और पीए के तमाम कार्मिक एबं उनके पड़िवाड जोनों का मैं अभार विख करता हूँ कावा के 27 सब्सक्रा डिवस पर आयोजित कराये के विभीन प्रकार के कार्यक्रमों को बेतरी ढ़क्त आयोजित करने के लिए साड़े रिजनल कावा हेट्स को विशेश धन्यवाद देता हूँ हमें पुर्ण विश्वास है कि डॉक्टर रेखावी ने बरहते द्वारा समाजिक उस्त्तव दायत विशेश पर दी गई जानकारी समस्त त्य और प्रकार्मिक एबं उनके पड़िवार के लिए अत्यन सब्सक्राइब करता है इसी के साथ आज का काश्क्रम यहीं करता है धन्यवाद शुक्रिया जैहिन